Hello everyone, this is Soma here and welcome to Buildcareer channel. तो आज हम Human Development Index 2020 को डिस्कस करेंगे। ये करंट अफेयर है क्योंकि इसे 15 दिसंबर को ही रिलीज़ किया गया है। ओके, तो कौन इसे पब्लिश करता है? इसे UNDP यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम इसे रिलीज़ करती है। तो चलिए देखते हैं इसकी जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ओके, इंडिया की क्या पोजीशन है, पैरामीटर्स, टॉप 5 कंट्रीज़ और भी इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करना और कुछ सजेशन हो फिर या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस हो तो आप कमेंट कर सकते हो। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Human Development Index 2020, तो इसे कौन रिलीज़ करता है? इसे United Nation Development Programme UNDP release करती है। ओके, तो इसे दिसंबर 15 को ही पब्लिश किया गया है। ओके, कितनी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेंट है? 189 कंट्रीज। और क्या है इसके पैरामीटर्स क्या क्या है? एक्सपेक्टेंसी, पर कैपिटा इनकम और एजुकेशन। छोटे छोटे पॉइंट है बट इंपॉर्टेंट है। तो hdi index में जो कंट्रीज को रैंक प्रोवाइड करती है किसके बेसिस पर करती है? ह्यूमन डेवलपमेंट के बेसिस पे करती है। किसके बेसिस पे? क्योंकि Human Development Index है तो किसके बेसिस पे करती है? ह्यूमन डेवलपमेंट के बेसिस पे। ये उसी की स्कोरिंग सारी जितनी भी कंट्री पार्टिसिपेंट कंट्री है उसमें इसे स्कोरिंग या फिर रैंक प्रोवाइड की जाती है। hdi को फर्स्ट टाइम कब लॉन्च किया गया था? 1990 में। बट एक इंपॉर्टेंट बात कि सिर्फ जो 2012 में इसे पब्लिश नहीं किया गया था, बाकी सारे सालों में इसे पब्लिश करवाया गया है, बट 2012 में ये पब्लिश नहीं हुई थी। तो ये जो रिपोर्ट है 2020, ये 2019 की बेसिस पर है। इस बार की जो कोविड सिचुएशन है इसे इस बार इंक्लूड नहीं किया गया है, वो 2020 की जो रिपोर्ट 21 की रिपोर्ट आएगी उसमें इसे इंक्लूड किया जाएगा। ओके, तो 2019 वाली है इसीलिए इसमें कोविड की सिचुएशन को इंक्लूड नहीं किया गया है। ओके, तो टॉप रैंकिंग कंट्री कौन है? नॉर्वे। ओके, 2019 में भी नॉर्वे थी और 2020 में भी नॉर्वे है। कितनी इसकी स्कोरिंग है? इसकी स्कोरिंग है ओके 0.954। ओके, ये हाईएस्ट स्कोरिंग है, 1 इसकी हाईएस्ट स्कोरिंग है। इसमें फर्स्ट पोजीशन वाले को 0.954 स्कोरिंग मिली है जो कि नॉर्वे है। ओके, सेकेंड पोजीशन पे कौन है? सेकेंड पोजीशन पे है स्विट्ज़रलैंड। कितनी स्कोरिंग है? 0.946। ओके, ये इसकी स्कोरिंग है। आयरलैंड थर्ड पोजीशन पे है, इसकी स्कोरिंग है ज़ीरो पॉइंट ओके नॉर्वे की स्कोरिंग हमने देख लिया, स्विट्ज़रलैंड की। अब आयरलैंड की स्कोरिंग कितनी है? Zero point nine four two okay. तो और हांगकांग कौन, हांगकांग कितने प्लेस पे है? वो फोर्थ प्लेस पे है और जर्मनी जो है फिफ्थ प्लेस पे है, ओके। तो इंडिया की पोजीशन क्या है? इंडिया की पोजीशन है 2020 में 131, 2019 में कितनी थी? 129, यानी कि दो पोजीशन इंडिया की ड्रॉप हो चुकी है, ओके। इंडिया की रैंक थोड़ी बुरी हो गई है अभी। और 2018 में 130 थी। देखिए इंडिया की पोजीशन को देख लीजिए, क्वेश्चंस आते हैं। लोएस्ट hdi वाली कौन सी कंट्री है? नाइजर। इसकी स्कोरिंग कितनी है? Zero point three seven, zero point three seven seven, okay. China कितने पोजीशन पे है? Eighty seven, eighty fifth position पे है 2020 में, स्कोरिंग इसकी है zero point seven five eight, okay. और हमारी जो पड़ोसी कंट्री है उनको भी देखेंगे हम। पाकिस्तान की रैंकिंग कितनी है? पाकिस्तान की रैंकिंग है, ओके, पाकिस्तान की रैंकिंग है, पाकिस्तान की रैंकिंग है 154 और श्रीलंका की रैंकिंग है, श्रीलंका की रैंकिंग कितनी है? 72 और बांग्लादेश की है 133, ओके, 133। तो सारी की रैंकिंग मैंने आपको बता दी कि चाइना की 85, पाकिस्तान की 154, श्रीलंका 72 और बांग्लादेश 133। तो एक पर इंपॉर्टेंट बात कि अधिकतर जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनका hdi स्कोर 0.8 या इससे अबव है, जो कि कौन से कैटेगरी में आता है? वेरी हाई ह्यूमन डेवलपमेंट टियर में आता है। तो देखिए यहाँ की जो रैंकिंग की स्केलिंग होती है वो 0 से 1 तक होती है और इसे 4 पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है hdi को। वेरी हाई ह्यूमन डेवलपमेंट जो कि स्कोरिंग कितनी होती है? 0.8 से 1 के अंदर आती है। इसके बाद हाई ह्यूमन डेवलपमेंट 0.7 से 0.79, मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट 0.55 से लेके 0.7 और लो ह्यूमन डेवलपमेंट बिलो 0.55, ओके। ये एनुअली पब्लिश्ड रिपोर्ट है और इसमें जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनकी स्कोरिंग अभी क्या है? hdi स्कोरिंग 0.8 या इससे अबव है, जो कि very high human development category में आती है। और अधिकतर जो लिस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो लो ह्यूमन डेवलपमेंट की कैटेगरी में आती है, मतलब उनकी जो hdi स्कोर है कितनी है? 0.55 से कम है, ओके, से लो है, बिलो है, ओके।
तो ये तो हो गई स्कोरिंग। और इंडिया की स्कोरिंग कितनी है? इंडिया की स्कोरिंग है 0.647। मतलब ये किस कैटेगरी में आती है? इंडिया जो है वो मीडियम कैटेगरी में आती है। मतलब किस कैटेगरी में आती है? मीडियम कैटेगरी में। ओके, तो मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट कैटेगरी में आएगी। ओके, इंडिया की स्कोरिंग इतनी है। और इंडिया की जो इस बार UNDP ने फर्स्ट टाइम एक न्यू मैट्रिक को लॉन्च किया है जो कि कंट्री की पर कैपिटा कार्बन इमिशन और इसके मटेरियल फुटप्रिंट को के इम्पैक्ट को भी मेज़र करेगा। इंपॉर्टेंट है इस बार न्यू इसे, ओके, इस बार इसे न्यू इम्पैक्ट, इस बार न्यू इसे लॉन्च किया है। तो क्या लॉन्च किया गया है? लॉन्च किया गया है, किसने लॉन्च किया है? UNDP ने लॉन्च किया है। UNDP ने क्या लॉन्च किया है? पर कैपिटा कार्बन इमिशन। इसे नोट डाउन ज़रूर कीजिएगा, कार्बन इमिशन और इसके फ्रूट, कार्बन इमिशन को और इसके फुटप्रिंट को इस बार मेज़र करने के लिए, इम्पैक्ट को मेज़र करने के लिए इस बार न्यू मैट्रिक को लॉन्च किया है। ओके, और इसके फुटप्रिंट को। ओके, तो इस बार ये न्यू है, UNDP ने इसे पहली बार लॉन्च किया है। तो UNDP के जो रेसिडेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं वो कौन है? मिस शोको नोडा। ओके, मैं नाम लिख देती हूँ, कौन है? UNDP के जो रेसिडेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं उनका क्या नाम है? Miss Shoko, S H O K O, Shoko Noda. Okay, तो उन्होंने क्या कहा कि India did not do well but other countries did better, क्योंकि इंडिया की जो रैंक है वो दो रैंक पीछे हो गई है, इसीलिए उन्होंने ऐसा कहा। बट हमें क्या करना है, अपनी पोजीशन को बेहतर बनाना है। इंडिया की जो ग्रॉस नेशनल इनकम है पर कैपिटा 2019 में कितनी मेज़र की गई है? 6,681 डॉलर। और 2018 में कितनी थी? देखिए ज़्यादा थी, 6,829 डॉलर। मतलब ये परचेजिंग पावर पैरिटी पर बेसिस है, बट ये क्या हो गई है, ये ड्रॉप हो गई है। इंडिया की जो कार्बन इमिशन है वो कितनी इंडेक्स कितनी मेज़र की गई है? कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन कितनी मेज़र की गई है इंडेक्स में? ये मेज़र की गई है 0.972। ओके, और मटेरियल फुटप्रिंट को 0.970। ओके, क्योंकि ये न्यू है इसीलिए जानना ज़रूरी है कि इंडिया की जो कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन है वो इंडेक्स में 0.972 पोजीशन, 972 रैंक पे है, वाइल रैंक नहीं मतलब स्कोरिंग है, वाइल इसका मटेरियल जो फुटप्रिंट है इंडेक्स वो 0.97 पर खड़ा है। ओके, इंडिया की जो ग्रॉस नेशनल इनकम है कितनी है? Six six eight one dollar, six thousand six hundred eighty one dollar कितनी है 2019 में, क्योंकि ये 19 के बेसिस पर ही देखा गया है 2020 वाली रिपोर्ट, और 2018 में इससे ज़्यादा थी। ओके, कितनी थी? 6829 रिपोर्ट। ओके, इंडिया में जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी में इनइक्वालिटी है वो कितनी मेज़र की गई है 2019 में? 19.7। ओके, क्या है ये? Inequality in inequality in life expectancy. Okay, expectancy. Okay, तो ये तो इम्पोर्टेंट पॉइंट थी, मैंने इसे आपके लिए बता दिया यहाँ पे। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो, छोटी क्लास है मुझे पता है, बट जितनी इंपॉर्टेंट पॉइंट थी मैंने सारे यहाँ पे कवर अप करवा दिए हैं आपके लिए। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करना। Thank you for watching this class.